Welcome back. आप देख रहे हैं et money बनो अपना फाइनेंस मिनिस्टर। मैं हूं आपके साथ कविता थपलियाल। शो को आगे बढ़ाएंगे, अब आपको मिलवाऊंगी हमारे और दूसरे दो मेहमानों के साथ। ऑप्टिमा मनी मैनेजर्स के एमडी Pankaj Mathpal और विश्विन के सीईओ Rishi Mehra मेरे साथ जुड़ गए हैं। आप दोनों का स्वागत है, गुड इवनिंग इस खास पेशकश में। और दर्शकों के सवाल जो हैं हम लेंगे, लेकिन उससे पहले मैं चाहती हूं कि हम थोड़ी सी चर्चा कॉर्पोरेट FD पर कर लें। देखिए, ब्याज दरें बढ़ने का सिलसिला तो शुरू ही हो रखा है। अब ऐसे में हम जानते हैं कि बैंक FD भी बहुत सारी जो है वो सात परसेंट या उससे थोड़ी सी ऊपर पहुंच चुकी हैं। पंकज जी, अब ऐसे में आ, आ, लोगों को फिक्स डिपॉजिट की ओर बढ़ना चाहिए या नहीं चाहिए, ये बताइए सबसे पहले तो।
नमस्कार कविता, आ, बिल्कुल सही कहा आपने कि इंटरेस्ट रेट बढ़ रहे हैं, तो ऐसे में FD भी थोड़ी सी अब अट्रैक्टिव हो गई है। तो अगर आपका नजरिया बहुत लंबा नहीं है, पहली बात बता दूं कि हालांकि FD डिफरेंट टेन्योर की आती हैं, लेकिन अगर लंबी अवधि में आपको निवेश करना है तो ये अभी भी अगर सात परसेंट की हम बात करें, साढ़े छह परसेंट की बात करें, तो भी शायद इन्फ्लेशन को बीट करने में कामयाब नहीं हो पाएंगी एफडीज, स्पेशली पोस्ट टैक्स। तो इसलिए लंबे वक्त में तो डेफिनेटली इक्विटी ही आपका साथ दे सकती है, लेकिन यदि नजरिया आपका मीडियम टर्म हो, शॉर्ट टर्म हो और पैसा आपको चाहिए कि सेफ रहे, भले ही बहुत ना बढ़े, तो ऐसे में ये समय सही है कि आप FD में निवेश कर सकते हैं। और इंटरेस्ट रेट बढ़ने का सिलसिला अभी जारी है, तो ऐसे में एकदम से पूरे पैसे को आप लॉक ना कर दे, बल्कि यदि शॉर्ट टर्म के लिए रखें उसको तो और भी बेहतर है कि आप उसको फिर रिन्यू भी कर पाएं अगर रेट बढ़ते हैं तो बढ़ी हुई दरों पर।
ऋषि, अब मैं चाहती हूं कि थोड़ा सा हम आसान भाषा में ना कॉर्पोरेट FD के बारे में लोगों को समझा दें, क्योंकि जो जो आम अंडरस्टैंडिंग है ना फिक्स डिपॉजिट को लेकर लोगों की, ऋषि, वो ये है कि फिक्स डिपॉजिट अब उन्हें मतलब नहीं है कि बैंक का है या कॉर्पोरेट का है, वो डिफरेंस ही उनको समझ में नहीं आता। ठीक है, तो आप तो मुझे ये बताएं कि बैंक फिक्स डिपॉजिट और कॉर्पोरेट फिक्स डिपॉजिट में फर्क क्या है?
हाँ जी, देखिए बैंक आपको मालूम है कि बैंक ने फिक्स डिपॉजिट इशू किया है, उसके अंदर एक इंश्योरेंस स्कीम होती है जिसके कहा गया है कि अगर बैंक फेल होता है तो पाँच लाख तक की अमाउंट आपको हमेशा मिलेगी मिलेगी। तो ये अगर आपका बैंक फेल हो जाता है तो आपको पाँच लाख रुपए मिलेंगे ही मिलेंगे, अगर आप पाँच लाख की अगर आपकी कॉर्पोरेट एफडीआर का है कि वो एक कुछ कंपनीज हैं, H F Cs, N B F Cs, जिनको लोगों से पैसा लेना अलाउड किया गया है आरबीआई के द्वारा, वो एक्सेप्ट करते हैं, वो थोड़ा सा रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा देते हैं, बट वो इंश्योरेंस स्कीम के अंडर नहीं आता। कल को अगर वो कंपनी डिफॉल्ट कर जाती है तो ये लोगों को पैसा नहीं मिलेगा या कोई भी इसके लिए लायबल नहीं होगा। तो, तो एक जो मेजर डिफरेंस है वो ये है कि वो इंश्योरेंस स्कीम के अंडर आते हैं, तो आपका पांच लाख रुपए तक का अगर फिक्स्ड डिपॉजिट किसी बैंक में भी है और कल को कुछ बैंक खत्म हो जाए या कुछ हो जाए तो आपको पांच लाख के पांच लाख उस इंश्योरेंस स्कीम के अंडर आपको वापस मिल जाएंगे, वर्सेस कॉर्पोरेट FD में आपको नहीं वापस मिलेंगे। तो ये एक रिस्क है आपका और यही डिफरेंस है। बैंक्स आपको आ, हमेशा पांच लाख रुपए वापस मिल जाएंगे। हाँ जी।
ये तो ऋषि ने तो रेड फ्लैग्स यहाँ पर गिना दिए, जो कि बहुत बढ़िया बात है। ये तमाम बातों को आपको ध्यान में रखकर ही कॉर्पोरेट FD में निवेश करने का फैसला लेना चाहिए। लेकिन अब क्योंकि यहाँ पर ब्याज दरें बढ़ रही हैं तो पंकज जी कैसा होगा कि bank fixed deposit, corporate fixed deposit की ब्याज दरें एक समान हो जाए? अमूमन कॉर्पोरेट फिक्स्ड डिपॉजिट की जो ब्याज दरें हैं वो ज़्यादा ही होती हैं बैंक के ब्याज दरों के मुकाबले। अब ऐसे में किसी को अगर दिलचस्पी हो भी कॉर्पोरेट फिक्स्ड डिपॉजिट में तो किस तरह के कॉर्पोरेट में जाकर आपको, कंपनी में जाकर आपको अपने पैसे लॉक इन करने चाहिए, कितने समय के लिए करने चाहिए? हाई रिस्क है, हाई Return भी है, तो कैसे फैसला लें? आपकी जोखिम उठाने की क्षमता कैसी होनी चाहिए?
कविता देखिए, पहली बात यह है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे तो भी डिफरेंस रहेगा। बैंक के इंटरेस्ट रेट के मुकाबले आपके जो कॉर्पोरेट FD हैं उसका इंटरेस्ट रेट ज्यादा रहेगा। लेकिन समझना जरूरी है कि सभी कंपनीज FD या कॉर्पोरेट FD के रेट सेम नहीं होते हैं। जितनी ज्यादा सेफ वो FD है, वो कंपनी है, उतना ही रेट थोड़ा सा कम हो सकता है। तो ऐसे में जैसा अभी ऋषि ने एक बात कही कि आ, आपका जो बैंक में FD होती है वो deposit insurance and credit guarantee corporation के तहत इंश्योर्ड होती है फाइव लाख तक। लेकिन सच्चाई यह है कि यदि मैं बैंक की भी बात करूं और फाइव लाख का ये लेके चलूं कि पैसा वापस आएगा, लेकिन आपने देखा होगा पास्ट में कुछ कोऑपरेटिव बैंक्स का लाइसेंस कैंसिल हुआ और पैसा मिलने में बहुत टाइम लगा। तो आपको सिर्फ ये भी नहीं देखना चाहिए कि यदि आप बैंक की FD भी कर रहे हैं तो आप ये ध्यान रखें कि जो पब्लिक सेक्टर बैंक है या बड़े प्राइवेट बैंक है वहीं पर आप FD करें। अब हम आते हैं इस पर कंपनी FD में। कंपनी FD में उदाहरण के तौर पर एचडीएफसी लिमिटेड, तो एचडीएफसी लिमिटेड को आप इतना ही सेफ मान सकते हैं जितना कि एचडीएफसी बैंक। भले ही वहां पर आपकी FD पर ये जो इंश्योरेंस का बेनिफिट नहीं है कि पांच लाख तक का जो आपका अमाउंट है वो इंश्योर्ड है, लेकिन फिर भी आप ये मान के चलते चल सकते हैं कि एचडीएफसी लिमिटेड की यदि आपने FD की है तो वहां पर आपका पैसा डूबेगा नहीं, एचडीएफसी लिमिटेड बंद नहीं होगी। लेकिन यहीं पर कुछ कॉर्पोरेट ऐसे भी हो सकते हैं, क्योंकि कॉर्पोरेट FD का मतलब यह है कि एक कंपनी जो कि कंपनीज एक्ट के तहत रजिस्टर्ड है और उसको आरबीआई ने डिपॉजिट एक्सेप्ट करने का लाइसेंस दिया हुआ है, तो ये या तो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी की तरह काम करेगी या फिर हाउसिंग फाइनेंस कंपनी की तरह काम करेगी। तो ऐसे में LIC housing finance, PNB housing finance, HDFC limited, Bajaj finance, ये सभी आपसे डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है। देखना यह है कि हमेशा कि जिस भी कंपनी की FD आप कर रहे हो वो उसकी सेफ्टी कितनी है, तो उसकी रेटिंग देखें, उसकी आप ये देखें कितने साल से वो कर रही है, किस तरह की कंपनी है, तो ये बात देखना जरूरी है। अगर आप एचडीएफसी लिमिटेड जैसी कंपनी में FD कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से यहां पर आपको घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहां पर इंटरेस्ट रेट जो होगा वो बैंक के मुकाबले बहुत ज्यादा नहीं होगा, बट यहीं पर आपको कुछ FD ऐसी मिल जाएंगी जहां पर रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज्यादा होगा, लेकिन मेरे हिसाब से उससे दूर रहना चाहिए।
चलिए, काफी विस्तार से आप दोनों ने समझाया कॉर्पोरेट FD में अगर निवेश करना हो तो किन शर्तों के तहत करना चाहिए और किस सूरत में करना चाहिए। लेकिन शो को मैं आगे बढ़ाऊं, दर्शकों के सवाल तो हम शो में लेंगे ही, लेकिन उससे पहले आइए आज गुरु मंत्र जो है उस पर बात कर लेते हैं। तो ऋषि बताएं, आपका निवेश का गुरु मंत्र क्या है?
हाँ जी, जैसे हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया का प्रभाव काफ़ी बढ़ रहा है और बहुत सारे टिप्स एसएमएस और इसमें आती हैं। बहुत सारे लोग उसको एक समझ लेते हैं कि उनको एक स्पेशल प्रिविलेज मिल गया है और उसके बेसिस पे वो इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर देते हैं। तो मेरा ये मानना है कि आपको अगर सोशल मीडिया में कोई इन्फ्लुएंसर है उसको पूरा अगर नहीं पता है और आप उसको फॉलो करके इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, प्लीज मत कीजिए, अपनी रिसर्च करके कीजिए। और किसी रिसर्च करते हुए आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि आप रिसर्च में जिसकी भी रिसर्च फॉलो कर रहे हैं वो एक वैलिडेटेड पर्सन है और उनको कुछ मालूम है और तभी उनकी रिसर्च फॉलो कीजिए। और सिर्फ सोशल मीडिया पे देख के, स्क्रीनशॉट देख के लोग आजकल इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, वो करना मत नहीं करना चाहिए।
ऑलराइट, ये तो आपका गुरु मंत्र हुआ है। पंकज जी, मैं आपके पास आऊंगी गुरु मंत्र के सवाल को लेकर, लेकिन चलिए झटपट दर्शकों से एक बार जुड़ना शुरू कर देते हैं क्योंकि बहुत सारे सवाल हैं और उनका भी जवाब देना जरूरी है। आ, राम जी क्या मेरे साथ फोन लाइन पर हैं? चलिए फोन लाइन पर नहीं है, लेकिन इनका सवाल मेरे पास है। इनकी उम्र लगभग बत्तीस साल की है और पंकज जी शायद ये सवाल आपके लिए है। इनके पास यूटीआई निफ्टी इंडेक्स फंड की एसआईपी चल रही है पंद्रह हज़ार, एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी फंड है इनके पास बारह हज़ार की एसआईपी, पराग पारेख का फ्लेक्सी कैप फंड है इसमें एसआईपी चल रही है दस हज़ार की, केनरा रोबेको का स्मॉल कैप है आठ हज़ार की एसआईपी चल रही है। और इसके अलावा ये कह रहे हैं कि बाजार जब भी गिरता है तो उसमें ये लमसम भी पैसा डाल देते हैं। मेरे साथ फोन लाइन पर नहीं है पंकज जी, वरना मैं इनसे और डिटेल्स ले लेती इनके सवाल को लेकर। बहरहाल फिलहाल फंड मिक्स बता दें आप, क्योंकि मेरे ख्याल से यही जांचा जा सकता है इनके पोर्टफोलियो में। पंकज जी?
कविता देखिए, पंद्रह साल का इनका इन्वेस्टमेंट होराइजन है मेरे हिसाब से, तो ये जो फंड्स हैं ये काफी अच्छे हैं, इन्हीं फंड में बने रहें लंबे समय के लिए, कुछ भी इन्हें चेंज करने की जरूरत नहीं है मेरे हिसाब से। और इसमें जो सवाल मेरे पास मैं यहाँ पे पढ़ पा रहा हूं, इसमें एक बात और पूछा है कि अगर एसआईपी कर रहे हैं तो इन्हें किस डेट पे करनी चाहिए, कोई ऐसी डेट जहां पर फायदा ज्यादा हो सके। तो ऐसा तो नहीं होता है कि महीने में कोई ऐसी डेट हो जहां पर इन्वेस्ट करने से फायदा ज्यादा होगा, लेकिन आप इसे और भी ज्यादा किस्तों में कर सकते हैं, यानी कि एक महीने में मंथली मंथली एसआईपी की जगह आप वीकली एसआईपी करें तो आपको थोड़ा सा और भी रिस्क कम होगा और इसका फायदा मिल सकता है। तो आप वीकली एसआईपी कर लें एक डेट डिसाइड करने की बजाय, वो अच्छा रहेगा और फंड्स आपके जितने भी स्कीम्स हैं सभी अच्छी हैं।
राम ने ये भी लिखा है कि वो ये शो यूट्यूब पर भी देखते हैं। Thank you so much Ram, उम्मीद करते हैं कि आपको सलाह समझ में आ गई हो। आपको हम फ़ोन लगाने की कोशिश कर रहे थे, हालांकि आपका फ़ोन लगा नहीं। उम्मीद करते हैं कि आपको सलाह समझ में आ गई हो। रंजीत कुमार जी हालांकि फ़ोन लाइन पर मेरे साथ हैं। रंजीत नमस्कार,
नमस्कार नमस्कार मैडम।
कैसे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं?
मैम मैं ठीक हूँ, हैदराबाद से बात कर रहे हैं।
अच्छा सर, ये बताएं, दस फंड डाल रखे हैं पोर्टफोलियो में?
हाँ मैडम, ये एक्चुअली मैं जी बिजनेस से देखता हूँ और इस।
चलिए फोन लाइन कट गई इनकी, लेकिन हम वापस से जुड़ेंगे इनसे। पंकज जी, आपके पास भी होगा देखिए इनका पोर्टफोलियो, और आ, मुझे तो इनसे जानना था कि इन्होंने अपने पोर्टफोलियो का ट्रैक कैसे रखना है।
जी बिल्कुल।
मतलब दस फंड, वाकई इनका ट्रैक रखना काफ़ी मुश्किल है। अब मैं नहीं जानती कि ये खुद रखते हैं या इन्होंने किसी को आ, बोल रखा है, किसी आर्थिक सलाहकार से मदद ले रखी है, पर दस फंड तो बहुत ज़्यादा है। क्या दिक्कत क्या होती है, अगर मैं समझना चाहूँ, ट्रैक करने में कैसी दिक्कतें आती होंगी?
तो तो देखिए होता ही है कि डिफरेंट कैटेगरीज हैं। यदि आप एक ही कैटेगरी की बहुत सारे फंड्स में कर रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि लार्ज कैप में ही आपने बहुत सारे फंड्स लिए हुए हैं। अब यहाँ पर क्या होगा कि आपका ओवर डाइवर्सिफिकेशन हो जाएगा। एक तो आपने जैसे कहा ट्रैक करना, तो डेफिनेटली कम स्कीम्स होंगी तो आप उसकी परफॉर्मेंस को ट्रैक कर सकते हैं, कुछ चेंजेस करने हैं तो उस हिसाब से आप डिसीजन ले सकते हैं। लेकिन यदि आपने मान लीजिए एक फंड के पोर्टफोलियो में 80 स्टॉक्स हैं, दूसरे के इसमें 60 स्टॉक्स हैं और उसमें से कुछ अलग भी हैं, तो मतलब आपके पास टोटल स्टॉक्स देखेंगे तो बहुत ज्यादा हो जाएंगे। तो इसका मतलब ओवर डाइवर्सिफिकेशन। हम चाहते ये हैं कि टॉप 100 कंपनीज में से सिलेक्टेड 50-60 कंपनीज हो जो आपको अच्छा Return दे सकें। पर आप ये कर रहे हैं कि 2-3 लार्ज कैप रख के कई बार ऐसा हो जाएगा कि आपके जो फंड्स है वहां पर बहुत ज्यादा ओवर डाइवर्सिफिकेशन होगा। तो इसके लिए भी सलाह ये होती है कि आप एक कैटेगरी में बहुत सारे फंड ना रखें, एक लार्ज कैप हो, एक मिड कैप हो, एक स्मॉल कैप हो, इस तरह का रहे पोर्टफोलियो तो बेहतर है। अब बात करते हैं रंजीत जी के पोर्टफोलियो की।
लाइन पर तो मिल नहीं पा रहे रंजीत जी हमें, रंजीत जी फोन लाइन पर तो मिल नहीं पा रहे पंकज जी, तो आप छांट देते इनका पोर्टफोलियो, बताएं किसमें से निकले और किसमें रहे।
बिल्कुल, देखिए कविता, HDFC top 100 fund से निकलने की सलाह दूंगा इनको मैं।
हम्म।
साथ ही इनके पास में निप्पॉन इंडिया फार्मा फंड है जो कि लंबी अवधि से के लिए निवेश करना चाहते हैं, तो ऐसे में सेक्टोरल फंड को ये स्किप कर सकते हैं, वहां से निकल जाएं। और इसके बजाय ये इनके पास जो एग्जिस्टिंग फंड है, जैसे कि पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड है, कोटक इक्विटी अपॉर्चुनिटीज फंड है, उनमें ये एसआईपी अमाउंट को बढ़ा दें तो वो इनके लिए अच्छा रहेगा। दूसरी बात, इन्होंने ये नहीं बताया कि इनका नजरिया कितना लंबा है, लेकिन यदि 10 साल की बात करें दस साल का नजरिया हो मान लो, तो फिर ये Nippon India small cap fund में भी अपना निवेश बढ़ा सकते हैं। आ, लेकिन यदि दस साल से कम है तो मैं सलाह नहीं दूंगा कि इन्हें स्मॉल कैप में बढ़ाना चाहिए। और इन्होंने पूछा नहीं है, और बता दूं मैं ऐसे ही एक एग्जाम्पल के तौर पर, यदि दस साल के लिए निवेश कर रहे हो ये और जो तेईस हजार रुपया पर मंथ कर रहे हैं, तो बारह परसेंट के सीएजीआर पर लगभग बावन लाख रुपए इनके इकट्ठे हो सकते हैं। और यदि बीस साल का नजरिया हो, क्योंकि सवाल पूरा पता नहीं है, बट यदि बीस साल का नजरिया हो तो इसी निवेश के साथ करीब करीब आ, इनके पास दो करोड़ बारह लाख इकट्ठा हो जाएंगे। तो लंबे समय के लिए निवेश कीजिए और जो फंड्स है मैंने आपको सलाह दी है कहां पे बदलाव करना चाहिए, इसके साथ आप आगे बढ़ सकते हैं।
चलिए आगे बढ़ेंगे। धर्मेंद्र साहब हमारे अगले दर्शक फोन लाइन पर हैं। सर नमस्कार, कहाँ से बोल रहे हैं, क्या करते हैं?
नमस्कार सर, मैं सिलीगुड़ी से बोल रहा हूँ, वेस्ट बंगाल।
बहुत बढ़िया सर, आपने ये चार फंड्स कब आ, कब निवेश किया है इनमें? एसबीआई ब्लू चिप है, पीजीएम का मल्टी कैप है, क्वांट मिड कैप है और एक्सिस का स्मॉल कैप है, है ना?
सर मैडम ये हम छः साल से कर रहे हैं इसमें, और अब मैं जो है फोर्टी थाउजेंड का मैं करने वाला हूँ, मगर उसमें मैं ये चाहता हूँ कि ये सबको बंद करके मैं चार नए फंड में मैं निवेश करूँ।
बहुत बढ़िया। बंद क्यों करना है?
वो Return बहुत अच्छा तो मैं नहीं देख पा रहा हूँ, मैं छः साल में देख रहा हूँ बहुत अच्छा Return तो नहीं आया है मैम।
तो आप छह साल क्यों रुके?
छह साल में मेरे को लगा कि अब बढ़िया परफॉर्मेंस आएगा, मेरा जो, जो ये था एक बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है, बाकी जो है अच्छा नहीं दिया है, तो उसको बंद करके मैं किसी और में निवेश
तो दस साल की आपकी निवेश अवधि है, है ना? उसमें से आप कह रहे हैं कि आपने छह साल यानी चार साल और की बढ़ाएंगे निवेश अवधि को,
जी जी जी
बढ़ाएंगे?
नहीं, अभी यहाँ से दस साल और होगा हमारा जो है, यहाँ से दस साल और
यहाँ से दस साल और होंगे। और निवेश राशि को बढ़ाएंगे कि केवल इतना ही रखेंगे दस हजार?
नहीं, इस, इसको मैं बढ़ा करके पैंतालीस हजार तक करना चाहता हूँ।
और आ, क्या उद्देश्य क्या है इस इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो का?
मेरे को दो करोड़ चाहिए दो हजार बत्तीस में।
ऋषि, मिल पाएंगे इस फंड्स और इस निवेश राशि से?
देखिए, अगर ये अराउंड तीस हज़ार चालीस हज़ार इन्वेस्ट करते हैं और बारह परसेंट की अगर Return कैलकुलेट करूं मैं बीस साल के लिए, तो इनको ये मिल सकता है। इनको थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा और बढ़ाना पड़ेगा, जैसे तीन चार साल निकल जाएं और दस पंद्रह परसेंट ये बढ़ा सकें तो उसकी सिप्स को ये बढ़ा के कर सकते हैं और ये इस राशि पे पहुंच सकते हैं। बारह परसेंट की Return में रहिए। बट मेरी एक सलाह रहेगी कि ये जो बात कर रहे हैं कि पाँच छः साल में रिटर्न्स नहीं आए हैं, चारों फंड या पांचों फंड्स को जिसको ये यूज करते हैं, एकदम सारे फंड्स को यूज नहीं चेंज करना चाहिए, एक दो फंड्स को चेंज करना चाहिए। उन्हीं के सेक्टर में अगर इनका इन्होंने लार्ज कैप ले रखा है और लार्ज कैप अच्छा नहीं लग रहा तो उसको रिप्लेस करना बनता है। बाकी ये डिफरेंट सेक्टर्स में जाना नहीं बनता, क्योंकि ये ये ना सोचेंगे एक सेक्टोरल फंड ले लेते हैं, वो दो तीन साल के लिए चलेगा, चार साल के लिए चलेगा। तो इनको एक लार्ज कैप, एक मल्टी कैप, एक मिड कैप और एक स्मॉल कैप में इन्वेस्ट रहना चाहिए और बीस साल करना चाहिए, बट बट ज्यादा चेंजेस नहीं करने चाहिए।
ऑलराइट, चलिए, तो ये सलाह होगी धर्मेंद्र साहब के लिए, लेकिन पंकज जी आपका गुरु मंत्र बचा हुआ है, बताएं निवेश का गुरु मंत्र आपकी तरफ से क्या है आज का?
कविता, इन्वेस्टर्स को कभी भी बहुत जहां पर लुभावनी स्कीम हो वहां पर लालच नहीं करना चाहिए और बचना चाहिए। एक तो यह है कि स्कीम के रिटर्न्स बहुत ज्यादा आपको अनरियलिस्टिक लग रहे हो तो उस पर विश्वास ना करें। दूसरी बात आजकल ये भी है कि कुछ सो कॉल्ड एडवाइजर्स या आपको फोन आते हैं जो कहते हैं कि आपको इक्विटी का पोर्टफोलियो बनाएंगे आ, या आपको म्यूचुअल फंड्स पे गारंटीड हम कम से कम 24% Return तो गारंटीड दिलवाएंगे दिलवाएंगे। तो जहां पर इस तरह के प्रोमिसेस हो, कोई भी बात आपको बताई जाए, कई बार राइटिंग में भी इस तरह के मेल भेजे जाते हैं जहां पर प्रॉमिस किया जाता है, तो कहना यह है कि जो चीज लगे कि टू गुड टू बिलीव, कि बहुत ही ज्यादा आकर्षक हो रहा है, उससे बचें, वहां पर आपको शायद फंसाने की कोशिश की जाती है।
और इसके अलावा बाकी सलाह के लिए आपको et money बनो अपना फाइनेंस मिनिस्टर लगातार देखते रहना चाहिए। चलिए, इसी के साथ ऋषि आपका, पंकज जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, समय निकाला, दर्शकों की फाइनेंशियल प्लानिंग आज आपने की और मुझे भी इजाजत दे, लेकिन इस वादे के साथ कि जो नंबर अभी आपकी स्क्रीन पे फ्लैश होने वाला है हमारा व्हाट्सएप नंबर है और यहाँ पर आप अपने सवाल हमें भेजेंगे, आपके फाइनेंशियल प्लानिंग से जुड़े सवाल भेजेंगे nine six one nine eight seven three five six seven और आपके सवाल आप हमें भेजेंगे तो हम आपकी लाइव फाइनेंशियल प्लानिंग कराएंगे शो पर। इंतजार रहेगा आपके सवालों का। दीजिए इजाजत, नमस्कार।